So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So भाई, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत अच्छा बिजनस आइडिया देने वाला हूँ. आज जो पीछे मेरे प्लांट आप देख रहे हैं, ये देखने में काफी बड़ा प्लांट लग रहा होगा और आपको काफी महगा प्लांट लग रहा होगा, बगर इस प्लांट को अगर आप लगाते हैं तो बहुत छोटी investment आपको रहने वाली है. साथ ही साथ profit की बात करूँ तो per hour पे आपका product sale होने वाला है मतलब एक गंटे में आप अगर चाहें तो 1000 रुपे गंटा भी कमा सकते हैं इसको लगाने के बाद और अगर मैं बात करूँ तो production करने के बाद आपके जो product market में sale होने वाला है उसकी demand इतनी है मतलब मैं बात करूँ हर गली नुकड पे ये product sale होता है बड़े से बड़े चहर, छोटे से छोटे गाउं कजबे, सब जगा इस product की demand है और इसकी demand गरीब भी करता है, अमीर भी करता है, हर कोई करता है मतलब ऐसा product मैं आज आपको ready करके दिखाने वाला हूँ साथ ही साथ इसमें कितनी investment रेने वाली है, profit margin कैसे आपको मिलेगा इस plan को आप किस तरीके से अपने या install करा सकते हैं, product किस तरीके से आपको ready करना है इसकी सारी technique, सारी training आपको यही से मिलने वाली है और किस तरीके से आपको product market में sale करना है मतलब आपको marketing कैसे करनी है, इसकी proper training आपको यही से मिलने वाली है तो चलिए भी नगी सीदेर, कि जल्दी से video को start करते है, पूरा product आपको दिखाते है क्या investment रेने वाली है, कैसे profit margins आने वाले है तो चलिए मैम से मिलते हैं और देते हैं आपको इस business की पूरी जान करते है So finally हमारे साथ company से मैम जोड़ चुकी है, so hello, namaskar मैम Namaskar से स्वागत है आपका हमारी YouTube channel पे आपका भी स्वागत है हमारी company में Thank you so much मैम, तो मैम आज अगर हम बात करें जो यह plant हमारे पीछे रखा है तो अगर इसमें बात करूँ प्रोडेक्ट की सबसे पहले तो प्रोडेक्ट कौन सा रड़ी होने वाला है अच्छा मतलब हम अपने कौरडिंग मतलब जितना स्टॉक रेड़ी करते हैं उसके हिसाब से कमाई कर सकते हैं सबसे पहले थोटा छोटा सा इंट्रॉप किया और आपकी company का मैं मेरा नाव कृष्णा मैं global industries है बात करें अगर इस business की सो इसमें business में अगर कोई लगाना चाहा इस plant को तो प्रॉफिट की सबसे बड़े बात कर ले ते प्रॉफिट कितना आने वाला है इसमे जो प्र केजी प्रॉफिट रहता पॉज रहते हैं तीस उपे से लेकर सो और पे पर केजी का से किया बात है 40-45 के जी एक गधं तरहीए कर देगा अच्छा में मैं थोड़ा सा हमारे क्या होते हैं जो कस्टुमर्स होते हैं तो, से नौर्म परसंट कोई भी चला सता है, इसमें पढ़ाय लिखाई की भी requirement नहीं है? यह एक तररीक त्दाए पने पढ़ाय लिखाई की भी requirement नहीं है, एक normal machine है, यहां से आपको प्रौपर technician support मिलने वाली है technician support मैं याद आया कर अगर अगर प्लांट को को लगवाता है तो अच्पे guarantee warranty period करेने वाली है वो जो guarantee warranty रहता है means the year's का service रहता है okay तीन साल तक service प्रोष्स प्रोवाइद करा थे आप आप में बात करें जैसे कि आपने कहा तीन साल के अंदर जो सर्वीज रहती है उसमें प्रवाइट कराया जाते हैं सबसे बड़ा डाउट सबसे बड़ा कोशन कस्टुमर्स का यहां पर यह रहते हैं कि माली जी अगर कोई से इंस्टॉल कराना चाहता है मतलब आज मैं अगर इसे ओर देता हूँ तो आप मुझे कितने दिन में रेड़ी करके देंगे और इसके बाद इंस्टॉलेशन कितने टाइम में करवा दे जैसे कि अगर आप मैंन के चलिया आप ने मुझे आज आज अटर प्लेस करा तो ना आट सो अगर इसमें कोई कस्टुमाइजेशन अपने हिसाब से कराना चाहे है तो भी कर सकता है? बिल्कुल सर, वh भी कर के देंगे हम आजो जैसे ही हम बात करने दें But to do product इसब में जो the product you wonder what the product ready होने वाला थोड़ा सा medisible करी है और कौन कौन से product we can ready कर सकते है जैसे कि जो हम बना सकते हैं緬 दुञ पर उडिक सश्वेस को मतलब तो साइस कर्स्टूमर को जिसके लिए उस लिए करूंँ सब्सक्राइब करण ngay तो अनुट सब्सक्राइब को जिसकेिये शरी इस isn't तो मैं जैसे कि हम बात कर रहे थे product की, so product दिखाईए कोन-कोन से इसमें बनने वाले मैं, जैसे कि हमारे पास जो एक carry bag का sample है, यह आपका carry bag बन जाता है, बाइक यह garbage bag है, ठीके, और जैसे कि मैंने आपको बोला हमारे पास छोटे sizes ते लेकर बड़े sizes का carry bag बन जाता है, यह पर पर दो जाता है, तो मुझे इसके लिए कोई बड़ा लाइसेंस पर लेकर नहीं है, इसके लिए लाइसेंस चाही होता है, क्या-क्या लाइसेंस चाही होता है, जैसे कि यह दो लाइसेंस होता है, जैसे कि अगर आपको Central में वर्क करते हैं, तो Sander's Pollition and Control Board का लाइसेंस चाही होता है, इसमें क्या रहता है कि काफी सारे customers इस के लिए educated नहीं होते हैं, उनको नहीं समझ माहता कि लाइसेंस नहीं है हम किस तरीके से लें तो उस जगा पे company का support गया रहता है, वो हमारी तरफ से सपोर्ट रहता है कि हम उनको गाइड कर सकें कि कैसे अप्लाई करते हैं उसकार्डी हो जाएगा वैसे तो आज की डेट में हर एक चीज़ उनलाइन ही कर सकते हैं भागने दोड़ने की जुरुति नहीं पड़ती तो इस तरीके से अब अच्छा मैं थोड़ा सा अब यहां पर यह बता दीजिए कि इसके अंदर प्रोटेक्ट किस तरीके से राइडी होता है क्या क्या प्रोसेस रहता है जैसे कि सर इसमें जैसे कि मोनो लेर रहता है ठीक है इसमें मिक्सर रहता है परले इस मिक्सर के अंदर डाना डालेंगे फिर जो है कि फिर दाना सरी रोल बनता है के बाद जो होता है सीलिंग कटिंग होता है ठीक है सीलिंग कटिंग के बाद जो रहता है वो आपका पंचिंग होता है पंचिंग के रहने के बाद आपका कैरी बैग जो होता है रेडी हो जाता है उसके बाद आप उसको मार्केट में सेल कर सकते हैं कि जैसे की पंचेंग मगेर होने के बाद जो फाइनल प्रोडेक्ट है हो रेडि coordinator देन उसके बाद हम अपने साब से अब सकते हैं जितनी पैकिंग कर सकते हैं उसके इसे से passado कर सकते हैं तो वाकि तो हर जगा सेल होता है, छोटी से छोटी मार्केट से लिए बड़ी मार्केट में हर जगा डिवानें सर, ओके, सो जैसे कि आपने स्टार्टिंग में भी बताया था, आप जो margin से वो किस according रहते हैं वो थोड़ा सा clear कर दीजे मैं वो market के पर depend करता है market पर किया आपके हां पर किस rate पर sale हो रहा है उसका according का margin रखे उसको sale कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो वहाँ पर जिस तरीके का फैक्टरी से मिलने वाला है सब्सक्राइब कोई भी दिक्कत परिशानी नहीं होने वाली मतलब अगर हम इसको प्लांट को लेते हैं इंस्टॉल कराते हैं तो यहां से प्रॉपर ट्रेनिंग भी मिलने वाली है साथी साथ तीन साल की सर्विस भी मिलने वाली है प्रोडेक्ट किस तरीके से रैडी करना मार्कीटिंग कैसे करनी है इस तरीकी सारी सपोर्ट आपको मिलने वाली है साथी उसकी सारी भी यहां से जानकारी मिलने वाले है, तो मैं बात करें, जैसे काफी वड़ा प्लाइं तो लोग के माइड में किये भी रहता है, कि इतने अरिये के मुझे रिकॉर्मेंट पडने वाली है. यह डिपेंड करता है कि आपको आप इसका हाँ प्लांट लगा रहें कि फुल प्लांट जो फुल प्लांट के लिए आपको एरिया चाहिए होता है वो 1100 से लेके 1600 स्क्यार फिट का स्पील चाहिए होता है अब जैसे कि मैं बात कर लेते हैं, अब जैसे कि यह product है, काफी demand में रहने प्रोड़ेक्ट है, demand, मतलब demand and supply प्रोड़ेक्ट है, so काफी लोग नहीं चाहते हैं कि में इतना बड़ा पैसा लगा के इतना बड़ा प्लांट लगाउँ, तो जो छोटी पुंजी से स्टार्ट करना चाहते हैं, मिनिमा मॉंट से वो कैसे कर सकते हैं? सर इसके लिए हमारे पास option रहता है कि हम इसका half plant भी sale करते हैं, जैसे कि ceiling cutting होगी और punching machine ओके, सो half plant भी आप स्टार्ट कराते हैं, सो वो minimum amount से स्टार्ट हो जाता है मैं, अगर उसके area की requirement बात करें तो उसमें कितने area की ज़रत पर प्रॉसस देखना हूँ, तो इसके लिए मैं क्या करना होगा? सर जो स्क्रीन पर दिये गए नमर है, उनको contact कीजिएगा ओके, सो इस तरीके से देखिए, इसमें machine आपने देख लिए किस तरीके से plant work करता है, साथी साथ अगर आप इसे छोटे तोर पे, एक लगूद्योग तोर पे start करना चाते हैं, तो वो भी easily कर सकते हैं इसकी और जानकारी आप चाते हैं, तो स्क्रीन पर numbers flash हो रहे होंगे, जहांसे आप contact कर सकते हो मैम को, बागी सारी details आपको वहाँ से मिल जाएगी कि किस तरीके से investment करनी है, कैसे profit आप ले सकते हैं, और कैसे इसकी running video आप मैम से लेके देख सकते हैं Thank you so much watching this video